इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप दूसरों की वीडियो से पैसा कैसे कमा सकते हैं। तो कंप्लीट बने रहें इस वीडियो में, तो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं कि आप दूसरों की वीडियो से पैसा कैसे कमा सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं, YouTube के टर्म्स एंड कंडीशंस में कुछ अपडेट किया किया था YouTube ने। वो क्या था वो भी मैं आपको बता देता हूं। वो ये था कि आप किसी दूसरे की आइडेंटिटी नहीं यूज कर सकते अपने चैनल में। आइडेंटिटी क्या होती है मैं आपको बता देता हूं। आइडेंटिटी ये होती है, आप किसी के किसी का वाटरमार्क यूज नहीं कर सकते, किसी का लोगो यूज नहीं कर सकते, और उसमें यह भी था कि आप किसी का फेस यूज नहीं कर सकते। आप फेस यूज नहीं कर सकते ऐसा तो नहीं है, फेस इन the sense आप किसी की लॉन्ग वीडियो नहीं यूज कर सकते अपने चैनल में। लेकिन मैं आपको आज बताने वाला हूं कि आप दूसरों की वीडियो से पैसा कैसे कमा सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं वो वीडियो कौन सी है जिन वीडियो को आप अपने चैनल्स पर डाल के आप पैसा कमा सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं, बॉलीवुड्स की जो छोटी छोटी क्लिप्स होती हैं दस से बारह मिनट की, पंद्रह मिनट की या एक घंटे की, उनको आप अपने चैनल पर अपलोड करके उनसे पैसा कमा सकते हैं। मैं आपको बता देता हूं कि उनसे पैसा कैसे कमा जाता है। सबसे पहले मैं आपको दो तीन कैटेगरी बता देता हूं। अगर आप साउथ इंडियंस मूवी अपने चैनल पर अपलोड करते हो और आप चाहते हो कि भाई हम इससे पैसा कमा लें, तो सबसे पहले मैं आपको कॉपीराइट से बचने का तरीका बता देता हूं कि आप कॉपीराइट से कैसे बच सकते हैं। तो वो क्या है मैं आपको बता देता हूं। जैसा आप पूरी वीडियो डाउनलोड करोगे किसी के चैनल से, जो मतलब उनका अपना पर्सनल चैनल होता है, जैसा उनके भी आ, कितने सारे प्रोडक्शन हाउसेज हैं जिनके अपने अपने चैनल्स हैं, अपनी videos डालते हैं और मिलियंस में व्यूज जाते हैं। जैसे ही आप वहां से वीडियो डाउनलोड करोगे तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, डाउनलोड का जो फॉर्मेट होगा आपको उससे कन्वर्ट करके एवी एवीआई या एमओवी में उसको कन्वर्ट कर लेना है, या जो भी उससे अदर, मतलब जो डाउनलोड के बाद जो फॉर्मेट आ रहा है उससे कोई अदर फॉर्मेट में आप उसको कन्वर्टर से कन्वर्ट कर लेना, ठीक है। उसके बाद जैसे ही आप उसको टाइमलाइन पे डालोगे, मतलब उसके अंदर जब जो जो मैं आपको चेंजेस बताऊंगा, जब आप वो चेंजेस करोगे उसके अंदर, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं, कोई भी मूवीज जिसका टाइम होता है दो से ढाई घंटा, आपको ज्यादा से ज्यादा जो उसका टाइम यूज करना है एक घंटा पचास मिनट, मतलब आपको ढाई घंटे की मूवी को एक घंटा पचास मिनट की बनानी है। अब वो मैं आपको बता देता हूं कि आपको क्या क्या पॉइंट्स कट करने हैं उसके अंदर से। सबसे पहले मैं आपको बता दूं स्टार्टिंग का, स्टार्टिंग में जितने भी वहां पर टाइटल्स आते हैं, जितने भी समरी आती है, इसका डायरेक्टर कौन है, प्रोड्यूसर्स कौन है, इसका ग्राफिक डिजाइनर कौन है, एडिटर कौन है, ये वाला पार्ट बिल्कुल खत्म कर देना आप उसके अंदर से। और कुछ शॉर्ट्स भी, एक दो शॉर्ट्स आगे की ये पूरा का पूरा समरी खत्म करने के बाद और डिस्क्लेमर्स खत्म करने के बाद आपको दस मिनट की videos आगे से बिल्कुल काट देनी है, राइट। ये पहली ट्रिक मैंने आपको बता दी। उसके बाद सेकंड ट्रिप की तरफ चलते हैं। सेकंड ट्रिप क्या है? सेकंड ट्रिप ये है, ढाई घंटे की मूवीज के अंदर जितने भी उसमें गाने हैं, म्यूजिक वीडियो हैं, आपको टोटली सबको रिमूव कर देने हैं। मतलब चार से पांच जितने भी म्यूजिक वीडियो होती हैं ढाई घंटे की मूवीज के अंदर, आपको सारे के सारे रिमूव कर देने हैं। उसके बाद थर्ड पॉइंट को चलता हूँ। थर्ड पॉइंट क्या है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। थर्ड पॉइंट ये है, आप जो लास्ट में आप समरी आप देख देख देखते होंगे कि बहुत सारे जिस जिसका जिस जिसने उस फिल्म के अंदर काम किया है उसके अंदर क्रेडिट देते हैं उसको, तो वो लास्ट में चलती है, तो आपको वो बिल्कुल उड़ा देना है। तो मतलब आपको इतनी खत्म कर देनी है उसको ढाई घंटे को तक, जो उसका आउटपुट फाइनल आउटपुट एक घंटे एक घंटा पचास मिनट तक आए। अगर जब आप उसको अपने एक्सपोर्ट निकालते हो फाइनल, जब आप अपने चैनल पर उसको अपलोड करते हो, तो अपलोड करने से पहले जब अपलोड करते हो तो लास्ट स्टेप पे वो इशू दिखाता है। अगर वहां पर कॉपीराइट इशू आया तो आप उसको कैंसिल कर देना, अगर जो इशू नहीं आया तो आप उसको पब्लिक कर देना। इसका मतलब ये है कि आपकी आप इसको कोई कॉपीराइट नहीं दे रहा इस कंपनी वाला। और बाई चांस अगर जो आपको पास उस मूवी पे कॉपीराइट आ गया तो आई बटन में जाकर के देख लेना कॉपीराइट क्लेम कैसे रिमूव करते हैं, वहां से आप कॉपीराइट क्लेम रिमूव कर लेना। और साथ ही साथ एक चीज, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बता देता हूं, जहां से आपने वो वीडियो को डाउनलोड किया था, जिस भी यूट्यूब से या जिस भी प्लेटफॉर्म से आपने उसको डाउनलोड किया था, आपको उसको क्रेडिट देना है अपने डिस्क्रिप्शन के अंदर। आप इससे भी इससे भी आप कॉपीराइट क्लेम से बच सकते हैं, क्योंकि अगर आप अपने चैनल को ग्रो कर रहे हैं किसी दूसरे के कंटेंट से तो आपको उसको क्रेडिट देना पड़ेगा डिस्क्रिप्शन में। और अगर जो आप लिख सकते हैं वीडियो के अंदर, आप टाइटल लिख सकते हैं कि क्रेडिट बाय this films, तो आप वहां पर भी लिख सकते हैं, उससे भी आप क्लेम से बच सकते हैं। और अगर जो आपके पास क्लेम आ जाता है तो, तो मैंने आपको बता ही दिया कि आप क्लेम से कैसे रिमूव कर सकते हैं। और अगर जो आपके पास क्लेम नहीं आता, आप उसको पब्लिक कर देते हैं और कुछ दिन के बाद आपके पास एक मेल आएगी। मेल में क्या कंडीशंस लिखी रहेगी, मेल में वो आपसे रेवेन्यू शेयर करने की बात करेंगे। तो जब आपके पास इस तरह की मेल्स आएंगी कि भाई हमें इसका रेवेन्यू चाहिए, नहीं तो हम इस पर कॉपीराइट क्लेम कर देंगे, तो आपको उनको अपना रेवेन्यू शेयर करना पड़ेगा, नहीं तो फिर आपकी वीडियो को डिलीट कर देंगे या कॉपीराइट क्लेम कर देंगे। तो ये तरीका था आप दूसरे के कंटेंट को डाल के अपने चैनल में कैसे पैसा कमा सकते हैं। और मैं आपको बता देता हूँ कितने सारे एग्जाम्पल्स हैं, मैं आपको स्क्रीनशॉट्स पे आप देख सकते हैं कि ये ये चैनल्स कितने चल रहे हैं और शॉर्ट्स वीडियो डाल डाल के ये बॉलीवुड्स के कटिंग्स तो बहुत पैसा कमा रहे हैं, क्योंकि ये उस कंपनी को भी पे कर रहे हैं जहां जिसका ये कंटेंट यूज कर रहे हैं, उस कंपनी को भी रेवेन्यू शेयर कर रहे हैं। और एक इंपॉर्टेंट बात मैं और बता देता हूं आपको, वो क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। अगर आपके नॉन में, मतलब आपके नॉन में डायरेक्टर या प्रोड्यूसर्स हैं, तो आप उनसे कांटेक्ट करके उनके प्रोडक्शन हाउस में जाके या उनसे फोन पे कांटेक्ट करके आप वहां से वो मूवीज खरीद भी सकते हैं। अगर जो आपने वहां से वो मूवीज खरीद ली तो आपके पास उसका राइट्स आ जाएगा, आप अपने चैनल्स पर उसको अपलोड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, आपने कोई वीडियो खरीदी दो दो लाख रुपए की और आपने उसको अपने चैनल पर अपलोड कर दी। दो लाख रुपए में से आपने, अब देखो आपने दो लाख रुपए में से कितने लाख रुपए कमा लिए, क्योंकि मूवीज के अंदर हमेशा मिलियंस में व्यूज जाते हैं, लाखों में व्यूज जाते हैं। और मूवीज का क्या होता है, एक बार इंसान शुरू कर देता है तो लास्ट तक देखता ही देखता है, उसमें ऑडियंस रिटेंशन बहुत ही अच्छा जाता है। तो इस तरह आप दूसरों की वीडियो से पैसा कमा सकते हैं। आशा करता हूं मैं आपको ये ट्रिक्स आपके समझ आ गई होगी। अगर आपकी ये ट्रिक्स समझ में आ गई तो प्लीज इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। और मैं आपको एक बात और बता देता हूं, मेरी जो सीरीज है उसको जाकर के देखो, जिसमें मैंने चैनल क्रिएट से लेकर के मोनेटाइजेशन तक कंप्लीट मैंने डिटेल में स्टेप बाय स्टेप बताया है। तो वहां पर उसको भी आई बटन में आप जाकर के चेक कर सकते हैं कि किस तरह से चैनल क्रिएट होता है और मोनेटाइजेशन तक मैंने कंप्लीट डिटेल में बताया है। मैंने कंप्लीट बताया कि थंबनेल कैसे लगाया जाता है, टाइटल कैसे लिखें, डिस्क्रिप्शन कैसे लिखें, कंप्लीट मैंने फुल डिटेल्स में, मतलब स्टार्टिंग से लेके लास्ट तक मोनेटाइजेशन तक मैंने उसकी पूरी सीरीज बना रखी है। तो आप जा करके उसको देखो, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगी वो वीडियो। तो मैं आशा करता हूं आपको जितना मैंने आपको ये प्रोसेस समझाया आपको इजीली से समझ आ गया होगा। अगर अभी भी आपके समझ नहीं आया तो आप मेरे से डी एम करके मेरे इंस्टाग्राम पर, मेरी इंस्टाग्राम की I D ये है जो आप देख सकते हैं इस वक्त मेरे डिस्प्ले पर, इस पे जा करके मेरे को डी एम कर सकते हैं। कोई भी डाउट आ रहा है मुझसे पूछ सकते हैं आप डायरेक्टली, मैं ऑन the spot आपका रिप्लाई करूंगा।